हाय एवरीवन, आज मैं आप सभी के साथ एकदम सॉफ्ट, जूसी और ट्रांसपेरेंट पनीर मोमोज़ की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ठेले पे मोमोज़ तो आपने बहुत खाए होंगे, एक बार आप इस रेसिपी से ना घर पर मोमो बना करके देखिए, बहुत ही डिलीशियस बनेंगे। तो चलिए इसे कैसे बनाना है फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो पनीर मोमोज़ बनाने के लिए ना सबसे पहले हमें डो लगा करके तैयार करना होगा, जिसके लिए यहाँ मैंने दो कप मैदा का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ा सा हेल्दी रहेगा। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए ना हमें सेमी सॉफ्ट साइज़ का मैदा जो है गूँथ करके तैयार कर लेना है। यानी जो हमें डो लगाना है ना वो ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। तो इसे एक गीले कपड़े से ना कवर करके अभी के लिए हम साइड पर रख देते हैं ताकि मैदा जो है अच्छी तरह से सेट हो जाए और नरम भी हो जाएगा। तो अब हम बनाएंगे इसके लिए स्टफिंग। तो स्टफिंग के लिए यहाँ ना मैंने दो गाजरें ले ली थी कद्दूकस करके, एक शिमला मिर्च ली है एकदम बारीक काट करके और एक प्याज लिया है, इसे भी बारीक कट कर लिया है। अब एक बड़े से बाउल में ना हम इन सारी सब्जियों को डाल देंगे और अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, साथ ही में ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ जो नमक मैंने ऐड किया है ना पनीर को लेकर के ही ऐड किया है, अभी पनीर को हम ऐड नहीं करेंगे। तो इसे नमक को ना सारी सब्जियों के साथ अच्छी तरह से लगा देते हैं और इसे अब हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि जब हम नमक डालते हैं ना सब्जियों में तो उसमें से बहुत सारा मॉइस्चर निकलता है। ये देखिए कितना पानी निकल रहा है। अगर इस पानी को हम ऐसे ही छोड़ देंगे ना तो मोमोज़ जो है सॉगी हो जाएंगे। तो अब क्या करेंगे, एक पतला सा कपड़ा ले लेंगे और सारी सब्जियों को ना हम इसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसमें से जो भी एक्स्ट्रा पानी निकला है ना उसे निचोड़ करके बाहर निकाल देते हैं। ये देखिए, और इस पानी का इस्तेमाल ना आप सूप बनाने में कर सकते हैं या फिर किसी सब्जी में भी डाल सकते हैं। तो ये देख सकते हैं जो स्टफिंग है उसकी सब्जियां एकदम ड्राई ड्राई हुई है। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड करेंगे पनीर। तो यहाँ मैंने एक कटोरी पनीर लिया है जिसे मैंने ग्रेट कर लिया था, इसे भी डाल देते हैं। और अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाले का पाउडर और एक छोटा चम्मच ना मैं इसमें शेजवान चटनी ऐड कर रही हूँ। आप इसकी जगह ना लाल मिर्ची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर मिर्च काट कर भी डाल सकते हैं। और कोई एक्स्ट्रा मसाला हमें नहीं चाहिए। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और हमारी स्टफिंग जो है बन करके तैयार है। तो यहाँ मैदा भी अच्छी तरह से सेट हो गया है, इसे मैंने एक बार अच्छी तरह से गूँथ लिया था वापस से। अब हम इसमें से ना एक बड़ा सा पेड़ा ले लेंगे, ये देखिए इस तरह का। तो इस तरह से जब हम मोमो बनाएंगे ना बहुत ही जल्दी काफ़ी सारे मोमो बन जाते हैं। और बाकी के मैदे को ना गीले कपड़े से कवर करके ही रखिएगा, नहीं तो सूख जाएगा। अब इस पेड़े को ना हम पहले सूखे मैदे में अच्छी तरह से डस्ट करेंगे और अब इसकी ना हम बड़ी सी रोटी बना लेंगे। और जो रोटी हमें बनानी है ना एकदम पतली सी बनानी है, नहीं ट्रांसपेरेंट सी रोटी बनानी है। ये देखिए इस तरह से मैंने पतली बड़ी सी रोटी बना ली है। अब मोमोज़ का ना शेप कट कर लेंगे, तो जिसके लिए यहाँ ना मैंने बड़े साइज़ का धार वाला ग्लास ले लिया है, यानी जो इसके साइड्स है ना बहुत ही धार वाले हैं। तो इसे सूखे मैदे में हल्का सा डस्ट करेंगे और उसके बाद ये देखिए इस तरह से रोटी के ऊपर ना छोटे छोटे से हम छोटी छोटी सी रोटियां निकाल लेंगे। यानी जितने बड़े हमें मोमो बनाने हैं ना उतनी बड़ा बड़ा हमें कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। तो एक बार में ना चार शीट आपकी बन करके तैयार होगी और जो एक्स्ट्रा मैदा है ना उसे वापस से हम गूँथ करके उसकी भी रोटी बना लेंगे। तो ये लीजिए एक बार में यहाँ मेरे चार शीट बन करके तैयार हो गई है।
तो अब एक शीट लेंगे और इसके सेंटर में हम रख देंगे स्टफिंग। तो स्टफिंग यहाँ मैंने एक चम्मच के करीब रखी है। अब बनाएंगे मोमो का शेप। तो ये शेप जो है सबसे इजी लगता है मुझे। एक तरफ हमें बस प्लेट्स बनाते जानी है और दूसरे तरफ से ना इसे चिपकाते जाना है। तो ना आपको कोई पानी की ज़रूरत पड़ेगी, बहुत ही आसानी से ये स्टिक हो जाएगा। वैसे मोमो का शेप बनाने में मैं भी ज़्यादा परफेक्ट नहीं हूँ, बट ये वाला जो शेप है ना काफ़ी ईजी लगता है और देखने में भी अच्छा लगता है। तो मैं यही वाला शेप बनाती हूँ, इससे जल्दी जल्दी बन भी जाते हैं काफ़ी सारे मोमोज़। तो ये देखिए इस तरह से बस एक तरफ आपको प्लेट्स बनाते जानी है और दूसरे तरफ से इसे ज्वाइन करते जाना है। तो जैसे गुजिया बनाते हैं ना, ठीक उसी तरह से देखने में ये लगता है। तो ऊपर से इसे मैंने अच्छी तरह से स्टिक कर लिया है, ये देखिए। तो ये काफ़ी बड़े साइज़ का मोमो बन करके तैयार हुआ है। आप चाहे तो छोटे साइज़ के भी बना सकते हैं। और ठीक इसी तरह से ना सारे के सारे मोमोज़ जो हैं बना करके हम तैयार कर लेंगे। और इसे स्टीम करने के लिए ना यहाँ मैंने इस तरह की एक प्लेट ली है, इसके ऊपर ऑयल लगा लेंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर जो पत्ता गोभी के पत्ते होते हैं ना वो लगा सकते हैं या फिर बटर पेपर भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए अब एक के बाद एक मैं यहाँ पर मोमोज सेट कर रही हूँ। तो आठ मोमोज़ एक बार मैंने स्टीम करने जा रही हूँ। स्टीम करने के लिए कढ़ाई में मैंने पानी ऑलरेडी गर्म कर लिया है। तो ये मैंने वही वाली कढ़ाई ले ली थी जिसमें मैंने आटा लगाया था। और इसके अंदर हम मोमो वाली प्लेट रख लेंगे और इसके ऊपर ना अच्छे से कवर कर देंगे ताकि स्टीम जो है बाहर ना आए। अब पंद्रह मिनट के लिए ना इसे मीडियम फ्लेम पर हमें स्टीम कर लेना है। तो ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद मैं मोमोज़ को चेक कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया ट्रांसपेरेंट दिखने लगे हैं। तो जब ये ट्रांसपेरेंट से दिखने लगे ना, समझ जाइए मोमो बन करके तैयार हो गए हैं। तो इन्हें निकाल करके ना थोड़ी देर के लिए हमें ठंडा होने देना है, यानी एक मिनट के लिए छोड़ देना है, उसके बाद ही हम इसे प्लेटिंग करेंगे। तो ये लीजिए जो हमारे मोमोज़ है वो बन करके तैयार हो गए हैं। ये देखिए कितने बढ़िया ट्रांसपेरेंट मोमो लग रहे हैं, एकदम बाज़ार के मोमो की तरह। तो ये देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट भी बने हैं, ये देखिए। तो गरम गरम मोमोज़ को आप मोमो चटनी के साथ, मेयोनीज़ के साथ या फिर शेजवान सॉस के साथ किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। तो I hope आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Bye bye.